सीवान के मेरवा थाना अंतरगत प्राण घड़ी में अपराधियों ने भारत फाइनेंस के कर्मियों के आंक में लाल मिर्च का पाउडर जोंक कर 9 लाक रुपे लूट की घटना को अंजाम दिया है पीरीत फाइनेंस कर्मी संतोष कुमार और मनीश कुमार ने बताया कि हम लोग अपने कार्याले से बैग में 9 लाक रुपे कैश लेकर बैंक आफ इंडिया में जमा करने के लिए नीचे उतर कर बाइक पर बैठी रहे थे तभी तीन की संख्या में आये अपराधियों ने आँक में मिर्च का पाउडर जोंक दिया हम लोग जब तक संभल पाते तब तक अपराधी रुपेयों से भरा बैग लेकर फरार हो गए वही लूट की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस और SIT की टीम घटना की चानबीन में जुड़ गई है साथ ही पुलिस फाइनेंस कार्याले सहित आसपास के दुकानों में लगे CCTV फुटेज को खंगाल रही है